ह्लो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो माई चैनल तो फ्रेंड्स आज की प्रopagation मेरी रबड प्लांट पर है जो हमारे जिक्षा रही हूं इसमें काफ़ी साफीर वराइटी मेरे पास हैं मैं समस्ति हुए कि इसमें तो इसकी पॉपगेशन भी बहुत तरीके से कीज़ा सकती है तो चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं तो किस तरसरे से तयार कर सकते हैं इसे भी तयार करने के बहुत सारे मैथड हैं लेकिन आप सीम्पल सा तरीका बता रही हूं बाकि अगर मैं सारे मैथड आजी बताऊंग करने आप आपको जो पत्वाल लेने हूंसे से नीचे के मेरी तोडे हो हैं आप दोड़सकते हैं तो लिखारियों मैंने मैथे तीन ही मिलात है अब है तीक यह द मफ़र और अम्हीं करना तो दूसरा आप देखी रहे हैं यह इक किलरिए तो मैं देखने को मिल रहा यह मैंने मार्च के लास्ट में डाला था पानी में उनकी शेड़ में रखा हुआ था और पानी भीच बीच विच में इसके चेंज करती रही आपको भी करना पड़ेगा अगर आप तो प्रत्य चाहते हैं बहुत आसान है और अब और इन में भी थोड़ा थोड़ा हल्क हल्का सा मुझे दिखाई दे रहा है तो इस तरह से आप इनको जैसे जब पानियों डालेंगे एदम तो रिजट नहीं मिलेगा फ्रेंड्स लेकिन हाँ इनको थोड़ा टाइम बगता है जैसे मैंने मार्च के लास्ट में डाला था तो अब लगाने का वह मार्च से शुरू हूँ जाता है तो इस तरह से आपको इस प्लांट को तो तयार करना चाहते हैं तो उसे माच के लास्ट में डालें और अब लगाना बता देती हूं कैसे लगा करते हैं अभी मैं इसको देखो एक डिस्पोज ग्लास में बना रही हूं तैयार करें उसका क्योंकि यह प्लांट भी छोटा है और इसको मिट्टी थोड़ी चाहिए ज्यादा मिट्टी लोंगे अगर ज्यादा सोयल में लेती हूं तो प्लांट को खराब होने का ड़ रहां व्यच्टीन हमारी जड़ है जितना हमारा छोटा प्लांट है जैसे बड़ बैसे समय से निकाल कर आसानी सब दूसरे पॉर्ट में रिपोर्ट कर सकते हैं तो चलिए दिखा देते हैं आपको यह हमने इसमें कुछ भी नहीं है इस पर थोड़ा सा आप बैलेंस करना सकते हैं थोड़ा सा रेत का इसमें जो भी नॉर्मल मिट्टी है यह थोड़ा सा अगर डाल लें तो था कि इसका जो अच्छा रहे वह हर प्लांट का पो करना पड़ेगा पॉर्ट के लिए तो और यह रही मेरी कंपोस्त जो घर की है और गैनिक को ही मैं डालूंगे इसमें ताकि इसकी हाइट अच्छी बढ़ेगी तो जल्दी यह बढ़ेगा तो चलिए मैं इसमें पहले खाल डाल देकि यह मैंने डाली इससे क्या है कि हमारा यह प्लांट ना आसानी से निकल जा पहले देख लेते हैं हमारे कितनी आईगी अब आज आएगी है अब इसमें हम यह डालेंगे आप यह देखिए और हम इसे धीर ऐसे डालेंगे तो दाबाना नहीं है विल्कुल भी अगर हम दबाएंगे तो इसकी जड़े तूटने का ड़ रहेगा और वही करना क्या है हमें उठा पटक करनी है ऐसे जिसे बैलेंस बना रहे हैं मिट्टी का और इसमें यह बवल भी ना रहे हैं तो देखिए मिट्टी का पूरा एक बैलेंस हो गया है तो थोड़ी बहुत पानी से घुल जाएंगे और मिट्टी भी इतनी है जितनी हमारी प्लांट को चाहिए अभी यहाना बेवी प्लांट है तो इसको हमें इसी तरह प्यार करना पड़ेगा आप चाहें तो कोई ओट ओट भी ले सकते हैं घर का कोई भी आपके पास कंटेनर हो तो यह तो मैं एक प्लांट के रख से इसकी हाइपी बढ़ेगी और यह खराब भी कम से कम होगा यह डाल दिया हमने पानी अब इसका देखते हैं सिस्टम पानी का पानी कैसा असानी से निकल रहा है इसका ही देखिए वह सेंपल सा तरीका है और जड़ भी दब गई और हमें कुछ यादा करना में पड़ा अगर हम इसको ऐसे दबाएंगे तो हमानी जड़ जो है वह इतनी दब जाएगी कि उससे अंदर यांदर पानी कम लगेगा मैंने क प्लांट मोसली खराब हो जाते हैं तो अगर आप इस तरह से लगाएंगे बड़े पोट में चोटे पोट में कैसे भी पोट आपका घर का हो या रेडिमेट हो उससे के प्लांट कम से कम खराब होता है डैमेज कम होता है और उसकी ग्रोथ भी अच्छी रहती है खाद आप जांके कैसे विद्ध दाते हैं या लेव कमपोस दाते हैं अगर आप वह नहीं है तो आप रेडिमेट भी आल सकते हैं आप मेरे पास घर यह तो पहत्चा पपनी निकलेगा आएं अच्छा अच्छा नीडी सिस्टम नहीं होगा अवस्ट्रा नहीं होगा अपनी नहीं प्लांट करें उसायल नहीं होगा टो अब बस मुझे पानी डालने हैं अवस्ट्ता की अश्ट्धा नहीं है तो इसे मिट्टी थोड़ी हाड चाहिए तो बस आप चाहें तो बिना रेट के डालने के बजाए आप इसमें कमपोस या लेंजसू की पत्ती डालकर भी मिट्टी को तयार कर सकते हैं क्योंकि यह बड़ा होकर काफी एदम से इधर उदर जुकने लगेगा तो उसको कंट्रोल में करने के लिए आपको कुछ लगाना पड़ेगा या फिर मिट्टी को थोड़ा सकत रहना पड़ेगा तो ज्यादा सौफ्ट मिट्टी ना ले इसको हाड ले चलिए मैं इसका वो भी दिखा देते हूं तो इससे आपको घर करना रखे घर के बाहर रहना है लेकि शेड पहले प्लांट त्यार के तभी मैं निकाल नहीं सकती क्योंकि अगर मैं निकालेंगी तो इसकी जड़ खराब हो जाएंगी लेकिन जब इस तरह बढ़ा हो जागा तो मैं इसकी विज़ा आप से चीड़ करेंगी यह मैं त्यार हो चुका है इसमें नहीं पत्यां यानी नवल करते हईं तो इस टैप के प्लांट निकाल करते हैं जोहां से ड़र करते हैं तो इससे ग्यां प्लांट को हमस्ट्र है जो हम पत्तों से भाष बंद बर जाएगा और की मेंसपड दे देती हूं उसे ऊपर से थोड़ा सा नेल पुलिस टच कर देती हूं ताकि मोस्टर बंद हो जाए और फिर रिजट इधर दर से निकलना शुरू हो जाए अब देखिए छोटा है यह मैंने मार्च के लास्ट में करी थी और अब इसकर जट में चुका है एक और भी है मेरा तया लेकिन उसमे अभी जट तो पकड़ लिया है लेकिन उपर से जट नहीं आ रहा है तो अगर आप दो-तिन प्लांट त्यार करते हैं और आपको जट एक का मिल रहा है एक का नहीं मिल रहा तो यह ना सोचें कि वह हमारा कटिंग खराब हो गई है या हमारा प्लांट सर्वाइ दो आपके सामने हैं और बाकी यह तयार हो रहे हैं तो मेरे इस तरह से 8-10 प्लांट तयार होने हैं और यह बहुत ही प्लांट पड़ते हैं इन आप इंडोर में रखेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा बस इनकी पत्यों का दो दीजिए या कपने स्वाफ कर दीजिए और वह cjiजन के महले में भी अच्छे प्लांट माले जाते हैं 2-3 साल थो प्लन एक तो के hands का द मैंने कटम क्यू दिए यह दा ही यहां से और इस न हीगेगि मैं सब्सक्राइब प्लांट सार्प निकल रही है , इसको एक बेबी प्लांट यह बाध निकल रहा है , और यह देखे पट्ती बढ़न हो रहा है , तो अगर आप बहार रखेंगे तो इस तरह से पेजांगी प्लांट की सबस्चुरणत यह लंगे घरदिये जोर धरेंगी तो इसलिए मैं आपको यह सज़ेस्ट करूंगी प्लांट को हमेशा इसे शेड के चाहिए यहां मेरा जो पेड़ है इसके शेड में रखावाई कुछ पती शेड भी है तो वहां मैंने इसे रखावाई काफी ठीक हो गया है मेरा काट काटे मैंने इसको बूशी बनाया इस तरह से फ्रेंट्स आप जितने मरजूतने प्लांट ट्यार कर सकते हैं जैसे कि आजकल ऑक्सिजिन के बड़ी प्रॉब्लम चल रही है सबी को चाहिए और एक जो नेच्रल ऑक्सिजन है उसकी सब को काफी ज़रुत भी है आवश्यक्ता भी है तो जितने आप प्लांट में त्यार कर सकते हैं उतनी आपको पसंद आती है आपी त Canon चाहते हैं तो इस तरह साफ इजिली थैयार की जेंडे तो फ्रэnds अगर आपको आपके प्लाइब पसंद आता है तो इस वीडे कीजिक्ते हैं अब हम आपने बैट कुछी बी मिलकर आ वह चींपती जिए पीज